Hello everyone, आज है नाइन्थ जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Motherson Sumi के बारे में। एक सौ उन्नीस रुपए का ये शेयर है और लंबे पिछले कुछ दिनों से ये इसी रेंज के आसपास देखने को मिल रहा है। मार्केट की ना तेजी में पार्टिसिपेट कर रहा है ना ही गिरावट में। हालांकि टूटा बहुत था जब रशिया यूक्रेन क्राइसिस आया था और जाहिर सी बात है ग्लोबल कंपनी है ये, इनका बहुत सारा बिजनेस इंडिया के बाहर भी चलता है, तो टूटना लाजमी था। उसके बाद जब इंटरेस्ट रेट बढ़ाए गए तब भी ये टूटता हुआ नजर आया और जाहिर सी बात है उसके भी रीजंस है क्योंकि भैया इंटरेस्ट रेट बढ़ने की वजह से गाड़ियों की बिक्री में थोड़ा सा असर पड़ेगा, ये एक्सपेक्टेड था। और गाड़ियों की बिक्री अगर कम होगी तो भैया ये वो कंपनी है जो उन गाड़ियों के पार्ट्स बनाती है, मतलब कि अगर कम गाड़ी बिकेगी तो कम पार्ट्स बिकेंगे, तो वो चीज़ें भी है। यहाँ पर वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि एक सौ उन्नीस रुपए के शेयर में क्या मौके बन रहे हैं कि नहीं। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Motherson Sumi एक सौ उन्नीस रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में ये ऑलमोस्ट जहां है वहीं पर है। हालांकि एक सौ तेरह रुपए तक टूटा भी था और एक सौ चौबीस रुपए तक पहुंचा भी था, लेकिन टूटकर ऑलमोस्ट चार परसेंट की गिरावट देखने को मिले पिछले एक महीने में। एक साल की अगर हम बात करें तो पिछले एक साल में Motherson Sumi में अड़तालीस परसेंट से भी ज़्यादा की गिरावट है। गिरावट की एक बहुत बड़ी वजह यहाँ पर यह भी थी कि कंपनी यहाँ पर डीमर्ज हुई थी। इनका जो डोमेस्टिक हार्नेसिंग वाला जो बिजनेस था जो अभी डीमर्ज हो चुका है और जिसको कहते हैं Motherson Sumi wiring India limited, तो वो यहाँ से अलग हो चुका है। और जाहिर सी बात है वो भी अगर देखें तो अभी पचहत्तर अस्सी के आसपास ही वो ट्रेड कर रहा है उसका भी शेयर्स। तो जिनके पास Motherson Sumi के शेयर्स इस लेवल पर, इससे पहले के लेवल्स पर थे, उन सबको Motherson Sumi के मतलब मदरसन वायरिंग के शेयर मिले हुए हैं। लेकिन उसके बाद ये और टूटता नजर आया। रशिया यूक्रेन क्राइसिस पहला रीजन था इसका, काफी बड़ी गिरावट का पहला रीजन रशिया यूक्रेन क्राइसिस था। लेकिन लंबे समय से अभी देखा जाए तो ये इसी रेंज के आसपास देखने को मिल रहा है। एक सौ दस एक सौ बीस का रेंज इसने पकड़ा हुआ है। Motherson Sumi की बात करें तो लार्ज कैप शेयर है, चौवन हज़ार करोड़ से भी ज्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम देखें तो वॉल्यूम एक्चुअली में इनका इकतालीस बयालीस लाख के आसपास देखने को मिल रहा है। उतना बड़ा नहीं है लेकिन हाँ अच्छे वॉल्यूम्स कह सकते हो आप इसको। रेवेन्यू अगर हम देखें तो सत्रह हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा के इनके रेवेन्यू है जो ऑलमोस्ट पहले के हिसाब से ही देखने को मिले, लेकिन आने वाले क्वार्टर्स में जब इनके रेवेन्यू अब काउंट होंगे तो कम नजर आएंगे। रीजन सिंपल है कि जो इनका डोमेस्टिक हार्नेसिंग का जो बिजनेस है वो जो अलग हुआ है उनका रेवेन्यू वहां से निकल जाएगा। और प्रॉफिट भी इनका देखें तो कम हुआ है यहाँ पर, लेकिन आने वाले दौर में डेफिनेटली इनका रेवेन्यू अगर यहाँ से निकलेगा तो दूसरे तरीके से बढ़ने भी वाला है।
रीज़न यह है कि देखो Motherson Sumi जो है ना वो अब तक फोकस कर, मतलब इनका जो अभी कोर रेवेन्यू आता है वो सिर्फ और सिर्फ आता है इनके ऑटोमोबाइल बिजनेस से, लेकिन कंपनी फोकस कर रही है अपने नॉन ऑटोमोबाइल बिजनेस पर, जिसमें खास करके एरोस्पेस के ऊपर कंपनी बहुत ज़्यादा बेट ले रही है। कुछ छोटी कंपनियों को इन्होंने अक्वायर भी किया है और भैया बोइंग जैसी बड़ी कंपनी से इनको ऑर्डर भी मिला है। तो Motherson Sumi का जो अब रेवेन्यू काउंट होगा वो आने वाले दौर में इनका ऑटोमोबाइल बिजनेस में जो ग्रोथ आएगी वो तो होगा ही होगा, लेकिन उसके साथ जो इनका नॉन ऑटोमोबाइल बिजनेस है, कंपनी फोकस करेगी तीस परसेंट जितना रेवेन्यू उनके नॉन ऑटोमोबाइल बिजनेस से निकले, और डेफिनेटली ये बहुत अच्छी बात होगी। और अगेन कंपनी आने वाले दौर में हो सकता है कि अगर इनका एरोस्पेस वाला चल गया तो फ्यूचर में मतलब बहुत लंबे साल बाद और भी डीमर्ज की और भी बोनस की पॉसिबिलिटीज यहाँ पर देखने को मिल सकती है। Motherson Sumi को लेकर अगर हम देखें तो Motherson Sumi में हंड्रेड परसेंट लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। देखो मेरी खुद की बाइंग की रिकमेंडेशन है, अगर एक सौ दस रुपये के आसपास मिलता है तो एक सौ दस एक सौ पंद्रह के रेंज में मिलता है तो खरीदारी करने के मौके बन सकते हैं। लेकिन हाँ, नज़रिया लॉन्ग टर्म का होना चाहिए, शॉर्ट टर्म का नहीं। शॉर्ट टर्म का है तो भैया मत पड़ना यहाँ पर, क्योंकि देखो अभी का जो माहौल है डेफिनेटली अभी इन्फ्लेशन तो है ही, लेकिन साथ ही साथ जो इंटरेस्ट रेट भी बढ़े हैं उस इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए वो भी कहीं ना कहीं दिक्कत की बात ज़रूर बनी है। और दूसरी तरफ जो स्टार्टअप्स है, जो नौकरी है, वो कहीं ना कहीं लोगों की जा रही है, उसको हमें नहीं भूलना चाहिए। और मिलेनियल लोग ही है जो जो ज़्यादातर गाड़ी वगैरह खरीदते भी है, और आने वाले दौर में देखो गाड़ियों की बिक्री तो होगी, ये जो सिचुएशन है टेम्पररी है, ग्रोथ लॉन्ग टर्म में देख, हमें देखने को ज़रूर मिल जाएगा यहाँ पर। और Motherson Sumi देखो कंपनी वो है जो बोनस बहुत ज़्यादा प्रोवाइड करवाती है। जब भी बोनस की बात आती है हम विप्रो इन्फोसिस की बात करते हैं, लेकिन ये भी वो कंपनी है जो कई बार बोनस दे चुकी है। दो हज़ार अठारह की बात करो, सत्रह की बात करो, पंद्रह की बात करो, तेरह की बात करो, बारह की बात करो। हालांकि बाईस में बोनस नहीं देंगे क्योंकि डीमर्ज हुआ है, मतलब अभी हाल फिलहाल में ही डीमर्ज हुआ था तो ऑलरेडी टूट के बिखरा है। लेकिन आने वाले दौर में अगर कंपनी का शेयर ऊपर की तरफ जाएगा तो बोनस अनाउंस होता नजर भी आएगा और डेफिनेटली शेयर आपको ऊपर की तरफ जाता नजर आ सकता है। Motherson Sumi की अगर हम बात करने जाए तो खरीदारी करने के सही मौके हैं क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है। डिविडेंड हालांकि अट्रैक्टिव पे नहीं करता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में पैसा बना है और वो बना है बोनसेस के थ्रू। शेयर भले ही एक सौ उन्नीस का देखने को मिल रहा है, लेकिन कंपनी कई बार कई बार बोनस दे चुकी है, स्प्लिट भी हो चुकी है। इकसठ का इसका पी है और सेक्टर पी एक सौ बाईस का है। सतहत्तर परसेंट एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो यहाँ पर। और होल्डिंग की अगर हम बात करें तो अड़सठ पॉइंट एक छह परसेंट की होल्डिंग प्रमोटर के पास, और प्रमोटर ने बहुत बड़ी क्वांटिटी खरीदी है। दिसंबर क्वार्टर में इकसठ परसेंट की होल्डिंग थी, आज अड़सठ परसेंट की हो चुकी है।
Seven point seven eight percent है म्यूचुअल फंड के पास। हालांकि जब प्रमोटर इतनी सारी होल्डिंग खरीदेंगे तो कोई तो बेचेगा ना, तो म्यूचुअल फंड ने भी बेचा है, एफ I S ने भी बिकवाली करी है। एफ I S ने भी हैवीली बिकवाली करी है, nine point eight one percent की होल्डिंग हो चुकी है, जो पिछले क्वार्टर में सोलह परसेंट से भी ज़्यादा की थी। रिटेल और अदर्स की बात करें तो वो उन्होंने खरीदारी करी है, seven point nine eight percent की जो होल्डिंग थी वो बढ़ के इलेवन पॉइंट फिफ्टी थ्री पर आई है, लेकिन रिटेल वालों ने बहुत बड़ी खरीदारी नहीं करी है उसमें। रिटेल की holding five point forty percent थी, जो आज भी फाइव पॉइंट सिक्सटीन है, मतलब रिटेल वालों ने बिकवाली करी, आपने और हमने बेचा है माल, यहाँ पर खरीदा नहीं है। तो बड़े फंड हाउसेस ने हालांकि बेचा ज़रूर है, लेकिन प्रमोटर ने और अदर्स ने, जो बड़े लोग होते हैं, उन्होंने खरीदारी भी करी है यहाँ पर। देखो Motherson Sumi डेफिनेटली मुझे ये कंपनी पसंद है, लेकिन मैंने एक चीज़ हमेशा कही है कि तभी खरीदो जब सस्ता मिल रहा हो, ठीक है। और अभी डेफिनेटली कह सकते हो कि सस्ता तो है ये, उतना महंगा मैं इसको नहीं मानता हूँ इस रेंज में। और Motherson Sumi मौके ज़रूर देगा बाइंग के। अगर आप इसका दस साल का ग्राफ भी अगर एक बार देख लो तो पिछले दस साल में Motherson Sumi में चार सौ पैंतालीस परसेंट का ग्रोथ है। आप देखो तेज़ी बनी थी, टूट गया था, तेज़ी बनी थी, बहुत अच्छी रफ्तार थी, टूट गया, और कोविड का वक्त भी था, हालांकि वो वक्त सत्तावन तक पहुंचा था ये, बाद में बहुत बड़ी तेज़ी देखी हमने, अब वापस करेक्शन आया है यहाँ पर। और इस करेक्शन का पहला रीज़न डीमर्ज हुआ है और डेफिनेटली एक अलग शेयर्स निकला है यहाँ से, तो जिनके पास थे इस लेवल पर उनको भी शेयर्स मिले हैं, पहली चीज़ तो ये। और आने वाले दौर में भी कंपनी बोनसेस पे करती रहेगी, कंपनी कह सकते हैं कि डीमर्ज भी होती रहेगी, अपने अलग अलग बिजनेस को डीमर्ज करती रहेगी। Motherson Sumi डेफिनेटली एरोस्पेस में अच्छा काम कर रही है, कर सकती है, और और भी बिजनेसेस है जिसको कंपनी लुकआउट भी कर रही है। तो कंपनी अपनी ऑटोमोबाइल डिपेंडेंसी को धीरे धीरे कम कर रही है, मतलब बाकी जो लीवर्स हैं इनके वहाँ से भी रेवेन्यू कमाने की कोशिश कर रही है। तो तो Motherson Sumi एक सौ उन्नीस रुपये मेरे हिसाब से खरीदारी करी है, बने रहना चाहिए। फ्रेश बाइंग की जहाँ तक बात है एक सौ दस रुपये के आसपास खरीदारी के मौके यहाँ पर बन सकते हैं। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आए हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Motherson Sumi के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख कर बता सकते हैं। Thank you.